नमस्क्राइबर दोस्तों, आप शुभी का बहुत बहुत स्वागते दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज के डेली राशीपल की बारे में जी आज दोस्तों, आज के दिन कर ओके दिकेशि उंगी क्या क्या योग बनेंगे और इनका शरापकी राशी पर क्या होगा किन किन चीज़ों को लेकर याशी में आपको शावधान रहना होगा और कौन कौन शरी कारे आपके लिए भागी इशारी होगे या शमय आपका लब लाइप के शारीगा श्वास्त करियर और धन के जिदिक केश रहेंगी इन शवी की महत्पून जान करें देंगी तो दोस्तों वीडियो को मिशना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें उश्य पले दोस्तों चैनल पर जो भी नए है चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथी बैल आइकन को भी प्रेश कर लें यह आपकी दोस्तों स्वार्थ से रिष्टे बनाने की कितनी भी कोशिश करो यह बनेगा नहीं और प्यार से बने रिष्टे को तोड़ने की कितनी भी कोशिश करो लेकिन यह तूटेगा नहीं दोस्तों बात मतलब की हो तो सब समझ लेते हैं पर बात का मतलब समझना किसी को नहीं आत दोस्तों वक्त बिद जाए तो लोग भुला देते हैं बेवज़ा लोग अपनों को भी रुला देते हैं जो दिया रात बर रोस्नी देता है सुवह होते ही लोग उसे भी बुजा देते हैं दुनिया का वसूल है जब तक काम है तब तक नाम है बाकी दूर से ही शलाम है दोस्तों अंदर से हर इंसान स्वार्थी होता है हमें इस बात को समल देना चाहिए अनिता हम पूरी जिंदगी लोगों पे स्वार्थी होने का इल्जाम लगाते रहेंगे तो चलिए इसे की साथ बात करते हैं आज की राशिफल की देनी राशिफल दोसको किसी भी काम को करने से पहले उस बारे में गहरी जनकार जरूले आपको बता दें कि इसे बहुत अच्छे नजीति आपको आशिल होंगे घर में शुधार और नवी करण की योजनाएं बनेगी बच्चों को कोई उपलब्दी मिलने से उनका आत्मिश्वास बढ़ेगा तथा अपने फ्यूचर के प्रती और अधिक द्यान देने का मन करेगा इसको प्रती अधिक आपकी सावधानी को लिकर बात करें तो दोस्तों अपने अनमशे खर्चों को सिमीत रखें क्योंकि ये शमय जो है अचाना कि कोई बड़ा खर्चा आपके शमने आशकता है प्रोप्टी अधिवा गारी शमने कोई भी लोन अपनी शमता से अधिक नाने ये आपके लिए बैतर होंगे मामा पक्षके साथ भी शमनों को मजूद बनाई रखने के लिए आपका शयोग जर्वी होगा और इसको प्रान दोस्तों ये शमय आपके लिए शमय होगे ये दोस्तों आपको बता दें कि पुराणी बातों को छोड़कर नई जीवन की तरफ देख पाना आपके लिए शमय हो सकता है योग थेरेपिट्स की मदद से भानुतों के जो है उलजन कम होगी आपको बता दें कि मित्र दुवरा मिला शयोग आपका आत्मिश्वाज भी शमय बढ़ाने वाले हैं पेसे से समझे तकलीब को दूर करने की आपकी कोशिस जारी रहेगी ये शमय अपनी जुरत से अधिक खर्चा करने से आप बचें ये आपके लिए शमय बहतर शामित होंगे और इसको प्राहन दोस्तों ये शमय आपके लिए शमय होंगे आपको बता दे कि दोस्तों रशनात्मक्त तथा रोची पूर्ण कारी में भी कुछ अपना शमय वतित करें इससे दोस्तों आपको खुशी मिलेगी मांशी ग्रूप से भी रिलेक्स महसूल करेंगे ये शमय कुछ चुनोतियां भी आपके शामने आने वाली है प्रन्तु आप पूरे अत्मिश्वास दोबरा उन्हें शुर्कार भी करेंगे और शबलता भीन में हाशिल करेंगे बस definite दोस्तों हर कारी में आपको शदनी रखने की जर्वत होंगी यो और गिशी बात में आकर कोई गलत काम नो करें या फिर गलत मारग नो अपनाए दोस्तों ये शमय आपके पास योजनायान तो बहुत आएंगी या पिर बहुत योजनाय होंगी इस बात को लेकर आप अ रहेगी यह जो समय है आपके लिए आपकी इक्चार्श सकती परवल होने के कारण कटिन कामों को भी अशानिश्याब कर पाएंगे करीबी लोगों के शाथ थोड़ा शोमे वर्थाव रखने की आपको आपको आपशकता होगी तो इन पर जोड़ द्योंदे और इसको प्रांत वस्तू की खरिदारी शमंदी कारी भी हो सकते हैं तथा कारी 104 रुप से संपन भी हो सकते हैं इनसे दोस्तों आपका आत्मिश्वास भी यह शमय बढ़ने वाले हैं व्यर्थ की गतिदों में अपना शमय नश्टना करें यह शमय चल रहे उचित शमय का भरपूर सद्यूप हो सकती है पैतर होगा कि श्वेंगे अपने कारियों को शंपन करने का आप प्रयाश करें और इसकी प्राण दोस्तों यह शमय आपके लिए समय होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि आप पर बने हुए कर्च को मिटाने की आपकी कोशिश परगती को और बढ़ रही है फिर और इसको प्राण दोस्तों यह शमय आपके लिए शमय होगे दोस्तों आपको बदा दें कि कि किसी समाजिक स्वेश संता से जुड़ने तथा उशमय अपना शयोग देने में यह शमय अधित्तर शमय वयतित होगा अगर घर पर वरतन करने की सोच रहे है तो दोस्तों उसके ध्यान दखें शाथी दोस्तों भाईयों के साथ ही कोई मनुठा की स्थिती भी उत्पन हो शकती है समय दारी तता शांती पुर्ण तरिके से काम लेने का प्रयाश करें इनसे दोस्तों आप पस्तितियों को ठीक कर पाएंगे द्यारती अपनी पढ़ाई पर और धिक ध्यान खुद के जीवन के प्रती अधिक फोकस बढ़ाने की यश्मे आपको अशकता होंगी दूसरों की मदद करने से पहले अपने काम को पूरा करना आपको यश्मे शिखना होगा और इसके प्रांद दोस्तों यश्मे अगर आपकी केरेट को लेकर बात करें अर्थात आपके व दोस्तों वयपार श्मंदी गतिद्यों का और अधिक परचार परशाज करना जरूरी है प्रवाव शाली नए शंपर्ग भी बनेंगे यश्मे मार्केटिंग तथा इनसे श्मंदी गतिद्यों पर अधिक ध्यान दें और लोगों के शाथ मेल जुल बढ़ाएं दोस्तों य वयश्मे में आपको अच्छी सपलता भी प्राप्त होगी आई और वय का श्मानवा यश्मी बना रहेगा नोकरी की तरक्यी श्मंदी कोई सुब सब्चना यश्मी आपको मिल सकती है इसको प्राण दोस्तों यश्में आपके केरे के लिए समयोंगी दोस्तों आपको बता अगर वयश्माशाई में किसी नई काम की सुरुवात qui है तो दोस्तों जल्दी ही फायदे के मोके भी मिल सकते हैं कोई वयश्माशाई विसमें संभव को सकता है किसी के साथ मिल कर कोई प्रोजक्ट करना आपके लिए फायदे मसाइबद होगा तो इन पर आप ध्यान देह स सकती है या फिर परिशानी को खड़ी कर सकती है इसलिए दोस्तों यह में बहतर होगा कि अपने फैशले को प्राक्ति मुता दें नोकरी पैशा व्यक्ति भी ध्यान रखें कि किसी परकार की राइनिती में आप शक्ते हैं तो सतर करें और इसके प्रांदों यह में आपकी लब और इसके उप्रांदों से यह में आपके लब लाइप के लिए जिवन के लिए समोंगे दोस्तों आपको बढ़ा दे यह में अध्यादिक वैस्ता के बावजुद भी घर परिवार पर अधिक ध्यान नहीं दे पाएंगे प्रन्तु जिवन शाथी और परिवार शद्यों का को सभी और स्यों, आपके ओपर बना रहेगा जिसे धूब कि वयिस्ता भी उत्तम बने रहेगी और इसको हैं अपके लब लाएक्व जिवन के लिए समोंगे पारीविल वायस्ता को लेकर पती पत्री के बीच कोई तक्रार भी रहे शकती है प्रुर्थ यह जो समें आप लि सुचारों रुप से संपन भी करेंगे तथा परिवार जनों के साथ दिनर तथा घुमने फिरने का प्रोग्रेम भी बना शकते हैं और इसको प्राद दोस्तों यश्मी अगर आपकी स्वास यानिस सहत को लिकर बात करें तो दोस्तों यश्मी वनसान नुगत बिमारी समधी पुराने रोग दोबारा उठ सकते हैं इसलिए दोस्तों यश्मी लापरवाई बिल्कुल ना परते हैं और वैस्ति दिन्चरिया रखें यह आपके स्वास के लिए बहतर शाबिद होगे और इसको प्रान दोस्तों यश्मी अतिदिक कारवार की विज़ा से भी थकान, सिर्दद और इनसे जुड़ी परिशानिया रह सकती हैं टाइप इडिज वेक्ति भी अपने खानपन पर पूरा परहेज रखें यह आपके स्वास के लिए बहतर होगे इसको प्रान दोस्तों यश्मी आपके स्वास के लिए समयोंगे आपको बता दे नचला जुझखाम की समस्या भी आपको प्रेशान कर सकती है दोस्तों यह में लाप्रोहाई बिल्कूल ना परते और अपना उचित इलाज ले यह आपके श्वास के लिए बैतर होंगे तो इन सबी चीज़ों पर ध्यान दे और श्कुप्रान दोस्तों यह में आपका भागी शाली रंग रेगा हरा और भागी शाली अंक रेगा छे